इंडिया में जब कभी भी बात आती है बीएमएस कोर्स की, तब यहाँ पर सबसे पहले जिक्र होता है महाराष्ट्र स्टेट का। ऐसा मैं यहाँ पर इस वजह से कह रहा हूं क्योंकि Ayurveda का सबसे ज्यादा जो क्रेज है वो आपको यहाँ पर महाराष्ट्र स्टेट के अंदर देखने को मिलता है। अगर आपने यहाँ पर प्राइवेट बीएमएस कॉलेजेस की कट ऑफ को देखा होगा महाराष्ट्र के अंदर, तो आपने ये भी देखा होगा कट ऑफ जो रहती है महाराष्ट्र के अंदर वो काफी ज्यादा हाई रहती है और सबसे ज्यादा जो फीस वाले कॉलेजेस हैं बीएमएस प्राइवेट के अंदर वो भी आपको महाराष्ट्र के अंदर ही देखने को मिलते हैं। जो बच्चे ये बोलते हैं बीएमएस के अंदर स्कोप नहीं है, बीएमएस के अंदर पेशेंट फ्लो नहीं है, वो एक बार जरूर जाकर महाराष्ट्र के प्राइवेट बीएमएस कॉलेजेस या गवर्नमेंट बीएमएस कॉलेजेस जरूर विजिट करें। तो आपको ये समझ में आ ही गया होगा। आज की इस वीडियो के अंदर मैं आपको ये बताऊंगा बीएमएस के अंदर ऐसी कौन-कौन सी मराठी मीडियम की बुक्स रहने वाली है जो कि आप यहाँ पर फॉलो कर सकते हो BAMS 1st Year के अंदर, और उनको फॉलो करने के साथ-साथ में आप यहाँ पर बहुत ही अच्छे नंबर आप यहाँ पर BAMS 1st Year के अंदर ला सकते हो। तो hey guys, this side doctor Mosam Meena, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करता हूं आप सभी अच्छे होंगे।
तो आप
आपको जैसा कि पता है महाराष्ट्र के अंदर एमयूएचएस यूनिवर्सिटी है और ये जो यूनिवर्सिटी है वो यहाँ पर बीएमएस के एग्जाम्स और सारी चीजें यहाँ पर कंडक्ट कराती है। तो एमयूएचएस जो यूनिवर्सिटी है इसके अंडर में लगभग 100 से भी ज्यादा कॉलेजेस आते हैं, जिसके अंदर गवर्नमेंट कॉलेजेस भी और प्राइवेट कॉलेजेस भी आपको यहाँ पर देखने को मिलते हैं। अब इतने सारे कॉलेजेस हैं तो बच्चे भी बहुत सारे होंगे और सबसे ज्यादा कॉलेजेस आपको यहाँ पर इंडिया के अंदर महाराष्ट्र के अंदर ही देखने को मिलते हैं। तो काफी टाइम से मेरे पास क्वेरीज आ रही थी बच्चों की कि भैया BAMS 1st Year के अंदर ऐसी कौन सी मराठी की बुक्स रहेगी जो कि हमें यहाँ पर फॉलो करनी चाहिए BAMS 1st Year के अंदर। तो देखो, किताबें बताने से पहले मैं आपको ये बता देता हूं, अगर आप यहाँ पर कोई किताब खरीदने जा रहे हो BAMS 1st Year के अंदर तो किताब को सिलेक्ट करने के क्या-क्या क्राइटेरिया होते हैं वो मैं आपको बता देता हूं। तो देखो, अगर आप यहाँ पर किताब खरीदते हो तब आपको ये चीज पर ध्यान देना है कि जो किताब होती है उसका यहाँ पर लैंग्वेज बहुत ही ज्यादा इजी होना चाहिए, ये सबसे इंपॉर्टेंट चीज है। उसके बाद में जो फॉन्ट होता है बुक का वो यहाँ पर इजीली विजिबल होना चाहिए, ज्यादा छोटे-छोटे शब्दों में ना लिखा हुआ हो। उसके बाद में बुक्स के अंदर डायग्राम्स होने चाहिए, फ्लो चार्ट्स होने चाहिए, टेबल्स होनी चाहिए। तो इससे क्या होता है, स्टूडेंट्स को काफी ज्यादा हेल्प मिलती है रिवीजन करने में और चीजों को आसानी से समझने में। तो ये एक सिलेक्शन क्राइटेरिया होता है। इसी के साथ साथ आप यहाँ पर अपने सीनियर्स की भी हेल्प ले सकते हो जिन्होंने यहाँ पर BAMS 1st Year pass out कर लिया है, और इसी के साथ साथ आप यहाँ पर अपने टीचर्स की भी हेल्प ले सकते हो। तो ये चीजें आपको यहाँ पर करनी है ताकि आपको अच्छे से क्लियर हो सके आपको यहाँ पर BAMS 1st Year के अंदर कौन सी बुक लेनी है। तो देखो, बुक लेते टाइम आपको यहाँ पर जल्दबाजी नहीं करनी है, 10-15 दिन का टाइम लेना है। एक बार आपको लाइब्रेरी में भी जाकर किताबों को देख लेना है कि आपके हिसाब से किताब यहाँ पर कौन सी बेस्ट रहने वाली है। तो जैसा कि मैंने आपको बताया, हम यहाँ पर बात करेंगे BAMS 1st Year की मराठी मीडियम्स की बुक्स के बारे में। तो आपको जैसा कि पता है BAMS 1st Year के अंदर 5 सब्जेक्ट होते हैं और इन 5 सब्जेक्ट के लिए हमें यहाँ पर 9 पेपर देने होते हैं यूनिवर्सिटी एग्जाम। सबसे पहले हम यहाँ पर बात करते हैं रचना शरीर की।
तो जाम के।
इट मीन्स एनाटॉमी. इसके यहाँ पर दो पेपर होते हैं और यहाँ पर आयुर्वेदिक एनाटॉमी जो होता है वो यहाँ पर 30% होता है और मॉडर्न एनाटॉमी जो होता है वो यहाँ पर 70% होता है। आयुर्वेदिक एनाटॉमी के लिए आप यहाँ पर वैद्य शिवाजी वावल की बुक ले सकते हो या आप यहाँ पर शिम्पी की जो बुक आती है वो भी आप यहाँ पर प्रीफर कर सकते हो। जो शिम्पी की किताब आती है वो बहुत ही ज्यादा अच्छी है। इसके अंदर आपको आयुर्वेद के साथ साथ मॉडर्न भी देखने को मिलता है और जो इसका मॉडर्न है वो बहुत ही ज्यादा स्वीट और सिंपल लैंग्वेज के अंदर है। अगर यहाँ पर मैं मॉडर्न एनाटॉमी के बारे में बात करूं तो आप यहाँ पर बीडी चौरसिया के चार वॉल्यूम और एक जो हैंडबुक आती है वो आप यहाँ पर प्रीफर कर सकते हो, क्योंकि मैक्सिमम जो बच्चे होते हैं वो मॉडर्न एनाटॉमी के अंदर बीडी चौरसिया प्रीफर करते हैं। फिर आपका जो सेकेंड सब्जेक्ट है वो है क्रिया शरीर, इट मीन्स फिजियोलॉजी। इसके यहाँ पर दो पेपर होते हैं। जो 50% पार्ट होता है वो आयुर्वेदिक पार्ट होता है और बाकी का जो यहाँ पर 50% पार्ट होता है वो मॉडर्न पार्ट होता है यहाँ पर। तो आयुर्वेदिक पार्ट के लिए आप यहाँ पर Doctor सुभाष रानाडे और Doctor रानाडे देशपांडे की किताब को यहाँ पर फॉलो कर सकते हो। बहुत ही अच्छी किताब है ये और इस किताब के अंदर आपको यहाँ पर आयुर्वेदिक प्लस मॉडर्न दोनों चीजें देखने को मिलेंगी। और इसी के साथ साथ आप यहाँ पर वैद्य शिवाजी वावल की भी किताब को आप यहाँ पर फॉलो कर सकते हो। और अगर आप यहाँ पर मॉडर्न फिजियोलॉजी की बुक लेना चाहते हो तो आप यहाँ पर शंभुलिंगम भी ले सकते हो। तो ये हो गई बात हमारी क्रिया शरीर की। उसके बाद में हम यहाँ पर बात करते हैं पदार्थ विज्ञान की। तो पदार्थ विज्ञान के भी यहाँ पर दो पेपर होते हैं और आपको जैसा कि पता है पदार्थ विज्ञान के अंदर जो सबसे अच्छी किताब है वो Doctor बाबा साहेब पाटिल या वैद्य अरुण भटकर, इन दोनों में से आप यहाँ पर एक बुक को ले सकते हो। दोनों किताबें आप एक बार पढ़ लेना, जिसकी लैंग्वेज आपको यहाँ पर इजी लगती हो वो आप यहाँ पर प्रीफर कर सकते हो। फिर उसके बाद में आपका यहाँ पर नेक्स्ट सब्जेक्ट है संहिता अध्ययन वन। इसका यहाँ पर एक पेपर होता है और इसके अंदर आपको यहाँ पर चरक संहिता के सूत्र स्थान के बारह चैप्टर्स पढ़ने होते हैं और अष्टांग हृदयम के सूत्र स्थान के पंद्रह चैप्टर्स पढ़ने होते हैं। तो चरक संहिता के लिए आप यहाँ पर Doctor विजय शंकर काले की किताब को फॉलो कर सकते हो। बहुत ही अच्छी किताब है और सबसे ज्यादा बच्चे जो होते हैं वो इसी को फॉलो करते हैं, क्योंकि किताब की जो लैंग्वेज है वो बहुत ही ज्यादा इजी है और बहुत ही अच्छे से हर एक श्लोकास का यहाँ पर डिस्क्रिप्शन बताया गया है। उसके बाद में अगर मैं अष्टांग हृदयम की बात करूं तो उसके लिए आप यहाँ पर Doctor डीपी गाडगिल की किताब को आप यहाँ पर फॉलो कर सकते हो। इसकी भी जो लैंग्वेज है वो बहुत ही ज्यादा ईजी है। उसके बाद में हम हमारे सबसे लास्ट सब्जेक्ट के बारे में बात कर लेते हैं, जिसका नाम है संस्कृत एवं आयुर्वेद इतिहास। इसके यहाँ पर दो पेपर होते हैं और इसके अंदर मैं आपको बता देता हूं, संस्कृत ग्रामर आपको पढ़नी होती है, पंचतंत्र आपको यहाँ पर पढ़ना होता है और जो अन्वय लेखनम है, परिभाषा वगैरह है, वो आपको यहाँ पर संस्कृत के पेपर टू के अंदर आपको यहाँ पर पढ़ना होता है। तो देखो इसके लिए आप यहाँ पर स्वाति दमदेरे, वैद्य योगिता और वैद्य राजेंद्र देशपांडे की किताब को फॉलो कर सकते हो। सबसे ज्यादा जो मराठी बच्चे जो होते हैं वो इसी बुक से पढ़ना यहाँ पर प्रीफर कर सकते हैं।
उसके बाद में अगर आप यहाँ पर वैद्यकीय सुभाषित साहित्यम के लिए अगर आप कोई किताब लेना चाहते हो जिसके अंदर आपको ये पता है ट्वेंटी चैप्टर्स आपको इसके पढ़ने होते हैं, तो इसके लिए जो सबसे बेस्ट ऑथर है वो है Doctor सुभाष रानाडे। इस किताब को बच्चे सबसे ज़्यादा प्रीफर करते हैं मराठी लैंग्वेज के अंदर। तो ये जो किताब मैंने बताई है, इन किताबों की जो लैंग्वेज है वो बहुत ही ज़्यादा ईजी है और मैक्सिमम जो मराठी बच्चे होते हैं वो इन्हीं बुक्स को यहाँ पर पढ़ना प्रीफर करते हैं। उम्मीद करता हूं दोस्तों सारे डाउट्स आपके यहाँ पर क्लियर हो गए होंगे किताबों को लेकर। बाकी फिर भी कोई डाउट रह जाता है बच्चे का BAMS 1st Year Books के रिगार्डिंग, तो वो कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बता सकता है। इसी तरीके की वीडियोस पाते रहने के लिए आप हमारे चैनल being Doctor को सब्सक्राइब करें। Thank you दोस्तों मेरी वीडियो देखने के लिए।